हेलो एबरीवन, वेलकम टो आरेटी चानल श्टाडे उस्थाव, आज हम लोग सेबा HSLC एक्जामनेशन 2018 जनरल साइन्स का कोच्चन पर देखेंगे और कुछ कोच्चन को स्वल्व करेंगे, तो इस कोच्चन पर में कुछ ऐसे कोच्चन हैं जो भेर भेर इंपोरेंट हैं, ब क्या अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं, तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लिजेगा, ताकि इस तरह का इंपरंट वीडियो मैं अप्लोड करूँ, तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, और ह क्या लिखा हुआ है, Fe2O3 plus 2L becomes L2O3 plus 2Fe, the above reaction is an example of, देखे इस reaction में क्या हो रहा है, यह एल्मुनियम जो है, Fe से more reactive है, तो यह more reactive है, तो less reactive है क्या करेगा है, जाकर यहां में displace कर देगा, और खुद आके बढ़ जाएगा, ठीके, तो एल्मुनियम यहां बढ़ गया है, और Fe क्या हो गया है, यहां से चला गया, अकेला हो गया है, that means, एल्मुनियम ने क्या क्या, Fe को displace कर दिया, so इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, D, displacement reaction, कोचन नमर 2 देखिए, food cans are coated with tin and not with zinc, because इसका आंसर होगा, C, zinc is more reactive than tin, ठीके, means, tin से ज्यादा reactive होता है zinc, इसलिए zinc का यूज नहीं क्या जिता है, अगर zinc का यूज क्या जाए, food cans में, तो क्या होगा हो, वह reaction करके, कुछ toxic पदार्थ बनाएगा, जो हमारे health के लिए क्या होगा, हानिकारक होगा, इसलिए zinc यूज नहीं क्या जिता है, क्या जिता है, tin नहीं क्या जिता है, so our answer is, zinc is more reactive than tin, condition जो है, वह red rhythmus को blue बना देता है, तो उसका pH value क्या होगा, तो इसका answer होगा, D, 10, क्योंकि हम लोग जानते हैं, जो pH scale होता है, उसमें 7 क्या होता है, neutral, और 7 से अगर ज़्यादा होगा, तो उसको बोलते हैं हम लोग base, means 7 से ज़्यादा कुछ भी हो सकता है, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, यह हो गया base, और 7 neutral होता है, और 7 से जो कम होगा, वह क्या होता है, acid, 7 से कम means 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, यह सब क्या हो गया, acid हो गया, तो इसका range होता है, क्या होता है, 0 से 14 तक होता है, 0 से 14 तक होता है, 7 neutral, और 7 से ज़्यादा होने से base, और 7 से कम होने से acid, तो यहां बुला है, क्या बुला है हमें, कि red litmus को blue को बनाता है, तो red litmus को blue बनाता है base, और base का pH value क्या होता है, 7 से ज्यादा, तो 7 से ज्यादा कुछ भी आगा दिया रहेगा, हमें, वहीं answer होगा, तो 7 से ज्यादा क्या दिया है, 10 दिया है, so 10 is our answer. कोचान आप फोर देखें, क्या बुला है, which of the following is not a correct statement about the trends when going from left to right across the periods of the periodic table, periodic table में, जब हम left से right जाते हैं, तो यह चार अप्षन में से कौन सा अप्षन जो है, not a correct, सही नहीं है, means इसमें से हम लोगो गलत को चुनना, इसमें से चार अप्षन में से कौन सा गलत है, तो देखें periodic table में जब हमनों left से राड जाते हैं, तो क्या होता है, हम लोगों को याद होगा, कि metallic kriter क्या होता है, decrease होता है, और atomic radis क्या होता है, decrease होता है, ठीक है, तो देखें, finalement option क्या दिया हुआ है, the elements become less metallic in nature, विलकुल साही है, ठीक है, क्योंकि जब हम left से राड जाते हैं, ते क्या ह आप्ट्टन the number of valence electron increases. VALENCE LATERN क्या होता है? increase होता है. yes sodium NA कितना होता है? 11 होता है 281 magnesium mg 12 होता है 282 aluminium 13 होता है 283 तो देखे यहां वैलन्स लेटरन 1 है यहां वैलन्स लेटरन 2 है यहां वैलन्स लेटरन 3 है तो वैलन्स लेटरन क्या होता है? इंक्रीज हो रहा है जहाँ लेड्स से राइड जाते हैंंते क्या होता है वहलेंस प्रियस होता है सही में नमझ और सी यह जीज़िक्ष क्या घ्लत हो गया क्या है क्योंう कि यहां देखेट फाइट फाइट फेट फान यहां राइशी religion Di करने में लूज करने में थिरी इसको थोड़ा ज़्ञादा दिकत अगर कम होता है तो असाने से यह को लूज कर सकता है ओ यह वा लेग豫 से राट जाते हैं तो क्या होता है बेलेंस लेट्रण बढ़ता जा रहा है जब बैलेलेंस लेत्रान बढ़ता है इसका मतलब और थालली agnet यह रहा है इसी giorno फ़र मूर पाइलेंस क्याओ क resposta गंग सखतंग कि इसक 이후 भेलेंस स्वास Сейчас इस चार अप्शन में से, अप्शन C जो है, वो क्या है, रोग है, तो हमें क्या find करना है, कि कौन सा correct नहीं है, तो अप्शन C, C is our answer, C is not correct. कोचन 5 देखिए, the name of the process with the help of which carbon and energy requirements of an autotropic organism are fulfilled, is, means, सवपोसेजिव, किस प्रकिरिया के द्वारा, कार्बन था, उर्जा की असक्ता को पूर्ण करते हैं, तो देखिए, सवपोसेजिव, सवपोसेजिव, means, autotropic organisms, तो सवपोसेजिव, means, हरे पिरपदे, हरे पिरपदे में क्या होता है, उनका पता हरा क्यों होता है, क्योंकि उसमें chlorophyll पाय जाता है, और chlorophyll के मदद से, CO2, carbon dioxide के मदद से, and sunlight के मदद से, वह आपना भोजन त्यार करते हैं, गुलकोच बनाते हैं, और energy produce करते हैं, तो इस प्रोसेजिव से क्या बलाजता है, photosynthesis, प्रकास translation अभिकिरिया, So, our right answer is, option A, कोच नमर 6 देखिए, the hormone produced by the pancreas that helps in regulating the blood sugar level is, means, pancreas से कौन सा हर्मोन निकलता है, जो हमारे blood sugar को control करता है, तो pancreas से insulin हर्मोन निकलता है, जो हमारे blood sugar को control करके रखता है, So, our answer is C, insulin, कोच नमर 7 देखिए, the part of the brain responsible for the sensation of hunger and thrust, means, भूख तता प्यास से सम्मंधित केंद्र मस्तिश का कौन सा भाग है, means, भूख और प्यास को, या कौन सा मस्तिश का कौन सा पाट है, जिसको भूख और प्यास मुसुष होता है, तो the central part of brain, brain का जो central part है, वो क्या होता है, हाइपो थेलमस, so, हाइपो थेलमस D is the right answer, कोच नमर 8 या syllabus में नहीं है, बोड़े गया हम 22 के लिए, क्योंकि reduced syllabus में इसे हाटा दिया गया है, कोच नमर 9, which of the flowing is not derived from the energy of the sun, या चार अप्शन में से कौन सा अप्शन है, जो sun के energy से derive नहीं किया गया है, तो answer होगा B, nuclear energy, अब देखते हैं, next question, question number 10, क्या बहला, देखिए, which of the flowing groups contain only biodegradable items, या चार अप्शन दिया गया है, इसमें से कौन सा है, जो केवल उसमें biodegradable है, हलांकि इस question में देने का काम था, non-biodegradable, अगर जया में पूछता, non-biodegradable, तो हम लोग का answer लिखते हैं, प्लास्टिक, क्या होता है, non-biodegradable होता है, तो अब answer क्या होता, answer होता C, क्योंकि C में plastic आ गया, तो plastic आने कारण क्या हो गया, non-biodegradable हो गया, बट यहां question पूछा है क्या, only biodegradable, तो इसमें A भी सही है, B भी सही है, और D भी सही है, means plastic वाले को छोड़के, बाकी सारा वाला सही है, तो इसमें से चून के जो answer लिखेंगे, आपका answer तीनो हो जाएगा, इसका answer हो जाएगा, A भी होगा, B भी होगा, और D भी होगा, So our right answer is A, B and D, क्योंकि A में भी तीनो क्या है, तीनो जो है, वो biodegradable है, B में भी तीनो जो है, वो biodegradable है, और D में जो तीनो है, वो क्या है, बाट C का जो है, वो प्लास्टिक जो है, नोन-bio-degradable है, I hope आप लोग को समझ में आ रहा होगा, और यदि वीडियो अच्छा लग रहा है, आपको समझ में आ रहा है, तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए and share कीजिए, तो आएए अब हम लोग इस पूरे पेपर को देख लेते हैं, Q11, 12, 13, 14, 15, 16, A, B, Q17, A, B, Q18, Q19, 20, 21, Q22, 23, 24, Q24, Q24 का और, A, B, 25, और, 26, 27, 27 का और, 28, 28 का और, 29, 29, 29 और, 30, 31, 32, A, 32, B, 32, C, 32, C, 32, 33, A, B, B, B का 1, B का 2, 3, और में कोचन दिया हुआ है देखे, A, B, B, B का 1, B का 2, कोचन दमार 34, कोचन दमार 34 का और, 35, 35, 35 का और, 36, 36 का और, आई होप यह वीडियो आप लोग के लिए यूच्फूल होगा, तो इस तरह से हम लोगों ने, सेबा, HSLC, एक्जामिनेशन, 2080, जर्नल साइन्स का कोचन पेपर देखा, और इसमें MCQ कोचन जो 10 कोचन होते हैं, उसे हम लोग सुल्ब किया, और यदि आप चाहते हैं कि बाकी सारे कोचन को भी सलूशन मैं कर दूँ, तो प्लीज कोमेंट किजिएगा, मैं आपके कोमेंट का इंतिजार करूँगा, अगर आप कोमेंट करते हैं, तो आपके कोमेंट को देखकर, मैं इस पूरे पेपर को step by step, पुरा समझा कर सुल्ब कर दूँगा, तो आई होब यह वीडियो आप लोग आच्छा लगा होगा, और अभी तक इस चनल को सबस्क्राइब नहीं किये हैं, तो प्लीज इस चनल को सबस्क्राइब कर लिजे, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लिजेगा, ओके, तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं, एक नए वीडियो में, थैंक यू,